नमस्कार बहुत स्वागत हैं आपका आप देख रहे हैं भाग्य और मैं हूँ आपके साथ शेलेंद्र पांडे बात करेंगे 14 सितंबर 2022 दिन बुद्धवार के दैनिक राशी फलकी शुरुआज सबसे पहले करेंगे मेश राशी के साथ मेश राशी आपकी सेहत लगातार बहतर होती चली जाएगी स्वास्त की मुश्किलें धीरे धीरे आज कम होती दिखाई देंगी करियर की स्थिती भी आपकी लगातार ठीक बनी रहेगी और सबसे बहतर बात ये है कि इस समय धन का लाब होगा रुका हुआ धन भी आपको प्राप्त होता हुआ दिखाई दे रहा है भगवान गणेश को थोड़ी सी दूरवा यानि दूब घास अगर आप अरपित कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा व्रिशब राशी बेवज़ा का तनाव आपको हो सकता है बेवज़ा की चिंताएं परेशान कर सकती हैं और जादा तर चिंताएं आपको पैसो की हैं और अपने परिवार को ले करके हैं ऐसा लग रहा है देखिए चिंताएं जो भी हों लेकिन करियर में आज लापरवाही मत करिएगा तो कि लापरवाही करने से किसी बड़ी मुश्किल में आप पढ़ सकते हैं गाए को अगर हरा चारा आप खिला दें तो आपके दिन के मुश्किलें बहुत हट तक कम हो जाएगे मिथुन राशी धन लाब के बड़े अच्छे योग आपके लिए बने हुए हैं और मानसिक चंताएं भी इस समय आपकी समाप्त होंगी ये संभावना दिख रही है करियर में आपको इस समय नए अउसर मिलेंगे तो अगर नए अउसर मिलते हैं तो जल्दबाजी में मत जाईएगा सोच समझ के विचार करके तब निर्ड़े लीजिएगा किसी निर्धन को अगर आप थोड़े से धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा करकराशी करियर के नए अउसर आपको मिलेंगे जिसके लिए आप काफी दिनों से प्रयास कर रहे थे वो सफलता आपको इस समय प्राप्त होगी कोई शुब सूचना भी इस समय आपको मिल सकती है ये संभावना आपके लिए दिख रही है और तमाम तरह की मानसिक चिन्ताएं आपकी समाप्त होंगी यानि आपका दिन अच्छा बना रहेगा भगवान गणेश को अगर आप दूरुवा अर्पित कर दें दूब घास अर्पित कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा सिंग राशी, धन लाब के बड़े अच्छे योग बने हुए हैं, पैसों की प्राप्ती होगी और आपके करियर में सुधार होता हुआ भी इस समय दिखाई दे रहा है इस्थान परिवर्तन के लिए चेंज ओफ प्लेस के लिए तयार हो जाईए क्योंकि ये समय आपके करियर में आपके इस्थान में परिवर्तन की सूचना दे रहा है किसी निर्धन को अगर थोड़े से धन का आप दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा कन्याराशी चोड़ चपेट से बचाव करिये दुरघटनाओं से आज आपको बचना है और बेवज़ा के विवाद ना हो जगड़े ना हो उसमें सावधानी रखियेगा करियर के निर्ड़ेओं में भी अगर आप सावधानी रखें तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा क्योंकि जल्दबाजी में लिया हुआ निर्ड़े मुश्किलें बढ़ा सकता है गाए को अगर थोड़ा सा हरा चारा आप खिला दें तो आज दिन की मुश्किलें आपकी बहुत हद तक कम हो जाएंगे तुलाराशी बेवज़ा की दोड़ भाग आज दिखाई दे रही है आज व्यर्थ की दोड़ भाग हो सकती है हालाकि आपको इस समय रुका हुआ धन भी मिल सकता है ये संभावना आपके लिए बन रही है आपके लिए करियर में कुछ परिवर्तन की सूचना भी है करियर में कुछ परिवर्तन के इंडिकेशन्स भी आपके लिए दिख रहे हैं किसी निर्धन को अगर थोड़े से धन का दान आप कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा व्रिश्चिक राशी मानसिक स्थिती में आपके सुधार होता दिख रहा है मानसिक चिनताएं आपकी समाप्त होंगी और इस समय धन लाब के अच्छे योग भी आपके लिए बने हुए है सिक्षा प्रत्योगिता के मामले में कॉम्प्टीशन में पढ़ाई लिखाई में आपको निश्चित रूप से इस समय सफलता की प्राप्ती होगी भगवान गडेश को अगर आप दूरुवा अर्पित कर दें तो आपके दिन के मुश्किलें बहुत हट तक कम हो जाएगी धन उराशी दूबा हुआ धन इस समय आपको प्राप्त होता दिख रहा है दूबा हुआ धन मिलने से चीजे रास्ते पर आजाएंगी करियर में आपको सफलता मिलेगी और थोड़ा सा प्रियास आप करेंगे तो रुके हुए काम इस समय आपके पूरे होंगे किसी निर्धन व्यक्ति को अगर खाने पीने की वस्तुका आप दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा शुब होगा मकर राशी परिवार में थोड़ी दिक्कतें थोड़ी समस्याएं आज हो सकती हैं इसलिए आज शान्ती रखना जरूरी है और बे बज़ा के विवादों से बचने का प्रियास करें बे बज़ा आपको क्रोध ना आजाए या वाणी का बुरा प्रियोग ना हो जाए अपने वाणी और क्रोध पर नियंत्रन बनाए रखिएगा गाए को अगर आप हरा चारा खिला दें तो आपके दिन की मुश्किलें बहुत हद तक समाप्त हो जाएग कुम्बराशी, कोई शुब सूचना जो आपके करियर से रिलेटेड है, जो आपके करियर से जुड़ी हुई है, ऐसी कोई शुब सूचना आपको प्राप्त होगी रुका हुआ धन इस समय आपको मिल जाएगा, लेकिन जो महत्तुपूर बात है वो समझेए, अपने करियर के मामले में किसी तरह की लापरवाही मत करियेगा, वरना आगे चल करके मुश्किलें बढ़ सकती हैं किसी निर्धन को अगर आप धन का दान कर दें, तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेह्टर होगा मीन राशी, रिष्टों की तमाम तरीके की समस्याएं आपकी हल होंगी करियर में आपको नए अवसर इस समय प्राप्त होंगे किसी छोटी यात्रा पर आप जा सकते हैं, ये संभावना आपके लिए इस समय दिख रही है भगवान गडेश को थोड़ी सी दूब घास, थोड़ी सी दूरुवा अगर आप अरपित करके प्राथना करें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा तो ये तो रहा बारह राशी के लोगों के लिए दैनिक राशी फल अब जान लेते हैं क्या है आज का उपाए आज शाम के समय में भगवान गडेश की पूजा अवश्य करें थोड़ा समय निकाल करके सूरियास्त के बाद उनको थोड़ी सी दूरवा यानि दूब घास अरपित करके प्राथना करें जो भी आपके रुके हुए काम हैं जो भी आपके फसे हुए काम हैं इस छोटे से उपाए को करने से वो काम आपके पूरे हो जाए तो आपके लिए आज का दिन शुब हो मंगल मैं हो इसी कामना के साथ मुझे दीजे इजाज़त देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए आज तक नमस्कार